Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज गाइस आज की वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जिससे आप ये पता लगा सकते हो कि आपके डॉग की deworming हुई है या नहीं हुई है, या आपने जो प्रॉपर वे में जो मेडिसिन जिसका जो आपने उपयोग किया है उसका एक अच्छा रिजल्ट आया है या नहीं आया। बेसिकली गाइस क्या होते हैं, कुछ सिम्टम होते हैं जब आपका डॉग डिवॉर्म नहीं हुआ है तो। तो पहले हम उन सिम्टम्स की बात करेंगे। अगर आपके डॉग के वो सिम्टम नहीं शो हो रहे हैं तो आप इससे गेस कर लेना कि मेरे डॉग की deworming अच्छे से हो चुकी है। बेसिकली जो सबसे पहला जो सिम्टम होता है लिथर्जिक कंडीशन। अगर आपका डॉग डिवॉर्म नहीं है तो लिथर्जिक कंडीशन ज़रूर आएगी आपके डॉग के अंदर। लिथर्जिक यानी दुबलापन शरीर हो जाएगा, बिल्कुल ही दुबला पतला, यानी उसके खड़े होने की भी कई बार एपेबिलिटी नहीं होती है। और गाइस साथ में ही इसके अंदर क्या होता है, जो बोन्स होती है, जो स्ट्रॉन्ग बोन्स होती हैं वो भी काफ़ी वीक पड़ जाती हैं अगर आप अच्छे से deworming नहीं कर रहे हो। दूसरा पॉइंट आता है हमारे पास गाइस डायरिया। अगर आप डिवॉर्मर नहीं यूज़ कर रहे हो तब आपके डॉग को डायरिया से जूझना पड़ सकता है। जो एक्सेसिव जो लूज मोशन होते हैं, काफ़ी ज़्यादा जो कस्टमर्स होते हैं हमें ये स-, हमें हमसे क्वेश्चन पुट करते हैं कि डॉक्टर साहब वेब पे हमने डिवॉर्मर का यूज़ किया था बट उसका अच्छा रिजल्ट नहीं आया और वो दोबारा से ही वॉमिट कर रहा है या वो डायरिया कर रहा है, तो उसका क्या रीज़न है? इसका यही रीज़न है, उसकी deworming अच्छे से नहीं हुई है। यानी एक कंडीशन और आती है लॉस ऑफ एपिटेंस, यानी आपके डॉग को भूख ही लगना बंद हो जाएगा, या अगर भूख लगेगी तो उसके जो खाया पिया होगा, जिसे आप नॉर्मल बोल देते हैं, जो खाना खाता है, जो भी आप न्यूट्रिशन देते हो यानी मल्टीविटामिन, कैल्शियम सिरप, वो उसे लगेगा नहीं शरीर में। तो एक सिम्टम ये भी होता है। साथ में गाइस क्या होता है, एक टेपवर्म होता है जो प्लेटी हेलमेंथिस भी जिन्हें बोल देते हैं। जब भी आपका डॉग या जब भी पपी जब स्टूल करता है तब आपको ये ऑब्जर्व कर लेना है, उस स्टूल में एक बार चेक करना है कि फीते के आकार के कोई वॉर्म्स तो नहीं आ गए। आपको ये चीज़ें चेक करनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इससे ही आप पता लगा सकते हो कि मेरा जो डॉग है प्रॉपर डिवॉर्म हुआ है या नहीं हुआ। आगे जो पॉइंट आता है गाइज हमारे पास स्किन से रिलेटेड है, यानी अगर आपके डॉग की deworming अच्छे से नहीं हुई है तब आपके डॉग को स्किन प्रॉब्लम से भी जूझना पड़ सकता है। लाइक स्किन प्रॉब्लम में स्किन इरिटेशन हो जाती है, बॉडी के ऊपर रैशेस बनना स्टार्ट हो जाते हैं, कई बार कुछ तो एटोपिक डर्मेटाइटिस इतनी ज़्यादा सेवर कंडीशन में चल जाती है कि उसको ट्रीट करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, बिकॉज वो क्रॉनिक स्टेज में चली गई है। और गाइज कोई भी बीमारी हो क्रॉनिक स्टेज में अगर वो चल गई है तो उसको बचाना, उसको रिकवर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है एक vet के लिए। बिकॉज गाइज मैं खुद एक vet हूँ, अपने एक पर्सनल एक्सपीरियंस से मैं आपको ये बातें बता रहा हूँ, तो इसलिए आपको deworming करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब गाइस क्या होगा, अगर आपका डॉग डिवॉर्म नहीं है, यानी आप, आपने अपने डॉग को deworming की मेडिसिन नहीं दी है, तब आपका डॉग अपने बॉडी के ऊपर स्क्रैचेस करना स्टार्ट कर देगा, इरिटेशन होगी, इरिटेशन की वजह से वो रब करेगा। और बेसिकली जो एनल जो रीजन होता है, यानी जो हिंड लिम्स के जो ऊपर वाला जो रीजन होता है, last part of alimentary canal, उसका जो रीज़न होता है वहाँ के जो हेयर होते हैं, जो फर होता है, वो फॉल आउट होना स्टार्ट हो जाता है। यानी जो हेयर फॉल है वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाते हैं, बिकॉज वो सिर्फ वॉर्म्स की वजह से होता है। बिकॉज जब स्टूल्स करता है आपका डॉग या पपी, तो वो जो वॉर्म्स है उसके थ्रू, उस रास्ते के थ्रू बाहर आते हैं और साइड के जितने भी जो टिश्यू होते हैं उनको भी अफेक्ट करेंगे। तो बेसिकली एक ये भी सिम्टम है अगर आपका डॉग प्रॉपर डिवॉर्म नहीं है तो, तो आपको ये कुछ सिम्टम ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सिम्टम आता है, जो कोट होता है डॉग की बॉडी का, वो बिल्कुल डल हो जाता है अगर आपका डॉग डिवॉर्म नहीं है। अब बेसिकली इसमें डल की बात हम कैसे करते हैं, जैसे कि अगर आपके डॉग का कलर ब्लैक है बट वो थोड़ा सा ब्राउनिश होना स्टार्ट हो जाता है। कई बार तो क्या होता है, जो प्रोटीन होता है केराटिन, उसकी मात्रा इतनी घट जाती है, वो जो ब्राउन कलर में होना होता है वो वाइट कलर में बदल जाता है, जैसा कि ह्यूमन बींग्स के अंदर भी ऐसा देखा गया है। और बाल झड़ने स्टार्ट हो जाते हैं और कई कई बार तो पैचेस आना स्टार्ट हो जाता है जब क्रॉनिक स्टेज में वॉर्मर इफेक्ट होता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब जो मैंने आपको गाइस स्टूल के बारे में बताया था, कई बार क्या होता है कि जैसे नॉर्मली हमारा जो डॉग है वो दो या तीन बार स्टूल कर देता है एक दिन में, इट्स नॉर्मल, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। बट गाइस कई बार क्या होता है, जब वॉर्मल इफेक्ट होता है, जो फ्लूडिटी होती है स्टूल्स की वो भी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से हम पता लगा सकते हैं कि हमारा जो डॉग है या तो वो डायरिया से संक्रमित है, यानी उसमें डायरिया हुआ है, या ऐसा कोई दूसरा गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम हुई है जिसकी वजह से डायरिया हो रहा है। तो कहीं ना कहीं इसका भी यही एक रीज़न है कि आपका जो डॉग है प्रॉपर डिवॉर्म नहीं हुआ। तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मैं हमेशा से ही आपको ये बताता हूँ, जब भी आप एक नया डॉग लें या आपका डॉग पुराना ही क्यों ना हो, भले ही वो दो साल या तीन साल का ही क्यों ना हो, आपको deworming और वैक्सीनेशन प्रॉपर टाइम पे करवानी है। बिकॉज गाइस इसकी वजह से आपका डॉग भी सेफ रहता है, हेल्दी रहता है और आप भी सेफ रहते हो अगर आपने अच्छी एक प्रॉपर ढंग से deworming करवाई है, प्रॉपर एक वे में आपने वैक्सीनेशन करवाई है। तो गाइस आज की जो वीडियो थी एक बेसिक वीडियो थी, मैंने आपको नॉर्मल कुछ पॉइंट्स बताए हैं। अगर आप इन चीज़ों को ध्यान में रखते हो, अगर आप इन चीज़ों के बारे में सोचते हो, ऑब्जर्व करते हो, तब आपको ये लगेगा कि हाँ मेरा डॉग प्रॉपर डिवॉर्म हो चुका है। अगर आपको मैंने जितने भी जो सिम्टम बताए हैं वो शो होने बंद हो गए हैं, तब आप ये समझ लेना कि मेरा जो डॉग है वो प्रॉपर तरीके से मैंने डिवॉर्म कर दिया है और अच्छी एक मेडिसिन यूज़ की है। आगे भी मैं इसी मेडिसिन का यूज़ करूंगा। आपको ये बातें नोटिस ज़रूर कर लेनी है। तो guys thank you so much for watching this and please do like, subscribe and comment. और गाइस अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो शेयर ज़रूर करें और गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपको पसंद नहीं भी आई है तो भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.